फ्रेंड, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Tech2wake में। और जैसा कि आप सभी जानते हैं गाइस, हमारा यूट्यूब चैनल Tech2wake है और इस चैनल के माध्यम से आपको ग्राम पंचायत और उससे संबंधित पोर्टल की जानकारी समय-समय पर उपलब्ध कराई जाती है। इसी के तारतम्य में आज का हमारा वीडियो होने वाला है गाइस कि पंचायत दर्पण पोर्टल पर आप नया वर्क कोड कैसे जनरेट करेंगे और नया वर्क कैसे जनरेट करेंगे और उसका TS और AS कैसे करेंगे, इसी विषय पर आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। तो इसके लिए आपको सिंपली पंचायत दर्पण पोर्टल पर लॉगिन कर लेना है और लॉगिन करने के बाद राइट साइड पे ये डाइस जैसा आइकॉन आपको दिखाई देगा, इस वाले आइकॉन पे आपको क्लिक कर लेना है और उसके बाद एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा निर्माण कार्य वाला। तो सिंपली आपको इस निर्माण कार्य वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। उसके बाद एक ऑप्शन आपको यहाँ पर वर्क मैनेजमेंट वाला दिखाई देगा, तो यहाँ पर आपको रजिस्टर वर्क वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। जब आप रजिस्टर वर्क वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो ये सारी डिटेल आपके सामने, यहाँ पर नाम, कार्य का नाम हिंदी में, इंग्लिश में, उसके बाद कार्य का नाम हिंदी में, उसके बाद किस फंडिंग डिपार्टमेंट का है तो पंचायती राज संचालनालय का काम है ये गाइस। और उसके बाद आप देख सकते हैं बाउंड्री वाल इन पंचायत भवन, यहाँ पर हम टाइप कर लेते हैं काम टाइप में, और मेजर स्कीम है गाइस यहाँ पर ये मुख्यमंत्री ग्राम सड़क एवं अवसंरचना मद। उसके बाद यदि वर्क कन्वर्जेंस में है तो आप यहाँ पर कन्वर्जेंस क्लिक करेंगे। कन्वर्जेंस क्लिक करने के बाद आप आर डी मनरेगा आप सर्च करेंगे, आर डी मनरेगा, और उसके बाद कन्वर्जेंस स्कीम में मनरेगा, और उसके बाद यदि कन्वर्जेंस नहीं है तो आप नो पे क्लिक करेंगे सिंपली। उसके बाद पब्लिक एक्सपेंडिचर वर्क, यानी कि यहाँ पर यदि ये काम, जैसे आप कई काम रहते हैं ना गाइस, जन, ऐसे ही कई काम जिसमें पब्लिक का कंट्रीब्यूशन रहता है, तो इसमें नहीं है, नो पे क्लिक करेंगे। ग्राम सभा की डेट जो भी है टाइप करेंगे। अमाउंट, कितने अमाउंट का वर्क है, 24 लाख का काम है गाइस, हमने टाइप कर दिया है। उसके बाद लैंडमार्क क्या है काम का, काम की सीमा चिन्ह ग्राम पंचायत भवन मानेगांव है। उसके बाद आप यहाँ पर काम टाइप कर देंगे, काम मतलब विलेज कौन सा है, आप यहाँ से विलेज सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद मेजरमेंट ऑफ वर्क 410 मीटर का काम है गाइस ये। और उसके बाद यूनिट हम यहाँ पर मीटर में यहाँ पर इसकी यूनिट हम यहाँ से टाइप करते हैं। उसके बाद आप इम्प्लीमेंटेशन एजेंसी में कौन इसको इम्प्लीमेंट करेगा, तो ग्राम पंचायत करेगी, और कोई डिपार्टमेंट है तो आप वहाँ सेलेक्ट कर लीजिएगा। इसके बाद स्टेटस ऑफ वर्क में यहाँ पर न्यू वर्क है। और इसके बाद आप क्या करेंगे, सारी डिटेल फिल करने के बाद फाइनली यहाँ पर रजिस्टर वर्क वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे, तो ये जो काम है वो रजिस्टर हो जाएगा। और इसके बाद फिर आपको क्या करना होगा गाइस, इस काम का TS और इस काम का AS करना होगा। जब आप इस वर्क को रजिस्टर करेंगे तो फिर से आप वर्क मैनेजमेंट में जाएंगे और अपडेट वर्क डिटेल्स, यानी कि यहाँ पर आप देख सकते हैं क्लिक करके कि आपने कौन सा वर्क रजिस्टर किया है। तो हमने ये वाला, ये वाला वर्क रजिस्टर किया था, देख सकते हैं आप। और उसके बाद यदि आपको एडिट करना है तो यहाँ से कर सकते हैं, वरना अब आपका यहाँ से सैंक्शन वर्क में आप देखेंगे TS और AS अब इस वर्क का करना होगा हमें। तो चलिए अब हम TS और AS करना आपको बताते हैं कि कैसे आप वर्क कोड जनरेट कर लिया है, वर्क रजिस्टर हो गया है और वर्क कोड आपको यहाँ दिखने लगता है गाइस, ये आप देख सकते हैं। अब इसका आपको TS और AS आपको करना है इस काम का। जो भी आपके पास आदेश है, यदि पहले से ही TS AS होकर आपके पास आदेश आया तो आप उसी TS AS number को डालेंगे। तो यहाँ से आप देख सकते हैं ये पूरा ये प्रोसेस है गाइस। उसके बाद चलिए आगे हम आपको TS और AS करना बताते हैं। रजिस्टर करने के बाद आपको TS और AS करना होगा। तो आपको TS करने के लिए यहाँ पर सैंक्शन ऑफ वर्क में क्लिक करेंगे।
उसके बाद register T S A S detail वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर वर्क जाएगा। उसके बाद आप इस टी एस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। तो ये टी एस वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद एक नया विंडो आपके सामने ओपन होके आएगा, जिसमें आपको सारी डिटेल फिल करना है। इसी प्रकार ए एस वाले ऑप्शन के लिए भी फिर से आप यहीं क्लिक करेंगे और TS/AS करेंगे, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक। उसके बाद फिर आप देखेंगे ए एस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। तो फिलहाल हमें टी एस करना है तो हम यहाँ पर टी एस वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। वो बता रहा हूँ कि पंचायत दर्पण पोर्टल पे जब आप किसी भी काम का टी एस यहाँ से करेंगे तो टी एस करने के लिए आपको सबसे पहले क्या करना है गाइस, यहाँ पर उस टी एस नंबर, टी एस की अमाउंट, अमाउंट कितना है, जैसे आप देखेंगे यहाँ पर बाउंड्री वाल निर्माण कार्य, मैदान कार्य भी है सह में, और उसके बाद फंडिंग डिपार्टमेंट में पंचायती राज डायरेक्टरेट है, वर्क टाइप में है बाउंड्री वाल पंचायत भवन के लिए मेजरमेंट ऑफ वर्क ये 410 मीटर की है, और यहाँ पर इम्प्लीमेंट एजेंसी में ग्राम पंचायत ही आएगा। टीएस यहाँ पर फ्रेश ऑटोमेटिक आएगा बाय डिफ़ॉल्ट। टीएस नंबर आपको यहाँ पर जो आदेश होगा उसमें दिख जाएगा। उसके बाद टीएस की डेट भी दिख जाएगी आपको। सैंक्शन अमाउंट आपको यहाँ पर तेईस लाख पचहत्तर हज़ार का है, तो काम हमने यहाँ पर तेईस लाख पचहत्तर हज़ार कर रहे हैं। और अप्रूव, अप्रूव एजेंसी फॉर यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अप्रूव एजेंसी फॉर टीएस यहाँ पर ई ई देख सकते हैं। उसके बाद मुख्यमंत्री ग्राम सड़क एवं अवसर अवसंरचना योजना है यहाँ पर अमाउंट में, और उसके बाद अमाउंट हमने यहाँ पर फाइनली टाइप कर दिया है। उसके बाद आप देख सकते हैं अमाउंट हमने तेईस लाख पचहत्तर हज़ार, और उसके बाद यहाँ पर अमाउंट कभी अलग अलग भी रहती है, तो इतने में लेबर की कॉस्ट इतनी है, मटेरियल की कॉस्ट इतनी है, और उसके बाद टोटल तेईस लाख पचहत्तर हज़ार है। और उसके बाद फाइनली आप रजिस्टर टी एस डिटेल में करेंगे क्लिक। तो इतनी डिटेल आपको टी एस के लिए फिल कर लेनी है गाइस। टी एस नंबर और टी एस की दिनांक आपको उस आदेश में दिख जाएगी जिस आदेश का यह काम है। जो मन, जो पंचायत दर्पण में जो भी वर्क हमने रजिस्टर किया था उसका हमने टी एस अभी कर दिया है। अब हमें ए एस करना है, तो इसके लिए आपको फिर से इस सैंक्शन ऑफ वर्क वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और रजिस्टर TS/AS वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। जब आप इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो भी आपने वर्क रजिस्टर किया था उसका जो टी एस है, आप हम यहाँ से टी एस कर चुके हैं। अब हम यहाँ से ए एस करेंगे इस बाउंड्री वाल वाले काम का। तो आप यहाँ पर जो ग्रीन दिख रहा है ए एस के नीचे, इस वाले ऑप्शन पे आप कर लेंगे क्लिक। तो हमने इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दिया है। जब आप इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक नया विंडो ओपन होके आएगा, जिसमें जो है वो आपने टी एस किया है, टी एस की डेट वगैरह दिखेगी। यहाँ पर से आप देख सकते हैं, यहाँ पर से काम का नाम दिख रहा है और ग्राम पंचायत इम्प्लीमेंट इम्प्लीमेंटिंग एजेंसी में दिख रहा है। टी एस टी एस की डेट क्या है छः दो चौबीस। उसके बाद टी एस की अमाउंट क्या है तेईस लाख पचहत्तर हज़ार यहाँ पर टी एस की अमाउंट है, आप यहाँ से देख सकते हैं। उसके बाद अब हमें ए एस की डिटेल यहाँ पर यहाँ पर टाइप करना है, जो कि हमें ए एस गाइस आदेश के माध्यम से पहले से ही मिला है। तो ए एस नंबर जो भी है आपका यहाँ पर आप टाइप करेंगे, ए एस की डेट टाइप करेंगे, और उसके बाद यहाँ से आपको इम्प्लीमेंट एजेंसी फॉर यहाँ पर आप देख सकते हैं।
Implement approve agency for AS, तो ग्राम पंचायत यहाँ पर आ रहा है, स्टेट आ रहा है, तो हमें स्टेट से हुई है गाइस यहाँ से अप्रूव्ड हमारा। तो यहाँ से आप डिटेल यहाँ से फिल कर लेंगे। तो चलिए हम यहाँ से A S number, A S की डेट और सैंक्शन अमाउंट टाइप कर लेते हैं और उसके बाद रजिस्टर ए एस डिटेल पे क्लिक करेंगे। फाइनली यहाँ से ए एस कर लेंगे। तो ए एस करने के बाद अब आपको इस वर्क को ऑनगोइंग करना होगा लास्ट में। तो आप फिर से यहाँ पर सैंक्शन ऑफ वर्क्स में आप क्लिक करेंगे और रजिस्टर TS/AS वाले ऑप्शन पे आप करेंगे क्लिक। जब आप इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो जो भी वर्क आपके यहाँ पर TS/AS हुए होंगे, यहाँ पर हमने इस वर्क का अभी TS/AS किया है। यहाँ पर से चाहें तो आप इस सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक करके डिटेल देख सकते हैं। उसके बाद अब, अब इस वर्क के स्टेटस को हम यहाँ से ऑनगोइंग करेंगे। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं यहाँ से ये जो सर्च वाला ऑप्शन है इस पर क्लिक करके डिटेल्स देख सकते हैं आप वर्क की। हमने इस पर क्लिक कर दिया है। जो भी इस वर्क से रिलेटेड डिटेल है जो हमने फिल की है वो यहाँ से आपको दिख जाएगी। आप देख सकते हैं जब आप उस सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो इस तरह से जो पूरा डिटेल है, पूरी डिटेल है इस वर्क की आपको यहाँ पर पूरा दिख जाएगा गाइस। यहाँ से कितने का वर्क है, कैसा है, तो ये पूरा वर्क आपको यहाँ से इस तरह से दिखने लगेगा। फिर आप यहाँ से इसे करेंगे बैक, फिर से अब हम यहाँ से बैक चल जाते हैं गाइस। यहाँ से हम बैक हो जाते हैं और उसके बाद यहाँ पर देखेंगे अब हम इस वर्क को जो है वो ऑनगोइंग करेंगे। अभी न्यू वर्क दिख रहा है, उसके बाद अब आप स्टेटस पे क्लिक करेंगे <clears throat> और स्टेटस वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद अब हमें इस वर्क को ऑनगोइंग क्लिक करना है। अब आप देखेंगे गाइज यहाँ से हमने उस स्टेटस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दिया है। उसके बाद स्टेटस ऑफ वर्क यहाँ पर न्यू है, कैसा है गाइज, यहाँ पर न्यू लेवल का है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑनगोइंग वाले ऑप्शन पे अब हम क्लिक कर देते हैं और उसके बाद यहाँ से यहाँ भी ऑनगोइंग आप टाइप कर देंगे इस वाले बॉक्स में और उसके बाद अपडेट स्टेटस वाले ऑप्शन पे आप क्लिक कर देंगे। तो चलिए हमने अपडेट स्टेटस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दिया है। अब ये डिटेल आप देख सकते हैं अपडेट हो चुकी है। यहाँ से आप देख सकते हैं अपडेट हो चुकी है और जो हमारा वर्क था उसको अब हमने यहाँ से पूरा आप देख सकते हैं ये ऑनगोइंग दिखाने लगा। तो इस तरह से गाइस मैंने आज के इस वीडियो में आपको बताया कि पंचायत दर्पण पोर्टल पर आप नया वर्क कैसे रजिस्टर करेंगे, TS/AS कैसे फिल करेंगे और उसके बाद आप इस स्टेटस को फाइनली ऑनगोइंग इस वर्क को कैसे करेंगे। तो, तो उम्मीद करता हूँ गाइस वीडियो आपको पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और आपको किसी विषय पर और जानना है तो मुझे कमेंट जरूर कीजिएगा।